नमस्ति प्रणाम हमकी सारे लाल यादो सबके प्रणाम करना हूँ आज सुबह आख खुलते ही कि इतनी दुख भरी मैसेज मिला मुझे कि समझ में नहीं है कि हम क्या करें सिजन 13 में, बीक बोस के सिजन 13 में हमारे बहुत अजिज मित्र और हमारे दोस्त भी और एक बड़े भाई की तरह सिधार्ट सुकला जी का जब नील सुनने को मिला तो अकीनी नहीं हो रहा था खुद पर कि ऐसा हो सकता है कि वैं सिजन 13 में हमारी लड़ाईयां भी दोनों भाईयों के हुई, वो प्यार की लड़ाईयां थी और मैं जब सिजन 13 के बीक बोस से बाहर आ रहा था तो सबसे ज़्यदा अफसुस सिदार्ट सुकला जी को ही हुआ था क्योंकि वा इनको बाबा बोलता था और हमारी कोई पहले से पर्चे नहीं थे लिए को उसके से जल तेरा भी हमारी मुलकात उन से हो बड़े अच्छे इंसान भी थे अपनी कोई भी बात नी धड़क बोलते थे और इस उम्र में जाना भी कुछ अजीब सा लगा तो क्या बोल सकते हैं बस मैं पर्मान सही प्रातना करोना के उक्यात्मा कुसांती नहीं और ऐसे लोगों को इतनी जल्दी मत बुलाओ उस वक्त क्योंकि अभी बहुत कुछ करना था इस इंडिस्टी को बहुत आसा थी उन से हम समको आसा थी एक अच्छी परस्णाल्टी के साथ एक अच्छे विशार धरा के साथ अपने जीवन को चला रहे थे हैं मैं उस मा को सा और मा हम सब हैं आपके संथ बिल्कुल आपने से रहे कि हाँ एक बेटा गया है ठीक है अब इश्वार को क्या मंजूर्थ नहीं जानता है बट बहुत सारे बेटे आपके हैं जो आपके प्यार के लिए हमेशा खड़े रहेंगे तो दिल से एक दुख बरी बात है क्या बोल सकता हूं मैं बट मैं इश्वार सही प्रात्ना करूना की भगवान ऐसे अच्छे लोगों को और इतने जंदे मत बलाई है यह धरती शुनी शुनी हो जाती है थैंक यू